तो हेलो दोस्तों नमस्ते तो आज की इस वीडियो में आपका एक बर फिर से बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है सुबा के साड़े 6 वजे हुए है और साड़े 6 वजे मुझे ऐसा जरूरी काम पड़ा है क्योंकि जो हम ये जन करते हैं येज्ज करते हैं भगवान का नाम जि जीवन के अंदर पर पता नहीं सकते हैं तो आज मोका लगा है सुबह सुर्य देव का प्राकट्टे हो चुगा यानि कि सुर्य देव निकल चिपा है और बिल्कुल में वाइक लेकर के पहड़ों के वीच वीच खड़ा हुआ हूँ वैसे तमयाता रहता हूं दिन के अंदर बढ़िया लग रहा है चेहरे के ओपर चिल चिलाती तो पड़ रही है और मजा रहा है सुरी है मतलब काफी दिनों बाद और जो शहरों के अंदर जो लोग रहते हैं उनको तो यह चीजे देखने तक को मतलब काफी अरसा-रसा हो जाता क्यूंकि बहुत लेट दिन चर्याज लोगों की बहुत लेट तो कमाल का मुझे अनभा हो रहा है और मैं यहां पर घड़ा हुआ हूँ पाहड़ों के बिल्कुल बीच बहुत ज्यादा पसंदा मुझे पाहड़ों के अंदर आउट आउप लिमिट तो यह सुरस देख निकलाता हुआ है लेकिन अभी मैं बिल्क करें काफी अच्छा लग रहा है विए मैं आप तो थोड़ा सा और लीप ले नीचे की तरफ ले जाओं और सुबह का जो नजा रहा होता है और मज़ा आ रहा था तो मैं थोड़ा ऊपर आ चुका हूं जो मैंने पीछे तो देखेंगे ये इसमें तो नहीं आ रहा है तो थोड़ी के जला आ रही है देखने में आतिया तो रहा है देखत के थोड़ा से ऊपर चड़ चुके हैं देख ओ देखो डोय तो मौसम इतना सुंदर होरा देखू हैसे सूरिय निकला हुआ था और सूरिय का ये वाला नजारत बड़ा ही डूँए देखने में विद्यन सुंदर लग रहा है और बादलों के बीच में सूरिय छेप चुका है नेवला अमारी तरफ देखता है तो यह वाला नजारत देख करके मुझे बड़ा ही अद्भूत सा मैसुस हो रहा है क्योंकि मैं यहां पर खड़ा हुआ हूं और नीचे वह सारे अशुदियों के पेड़ है तो इधर चलेंगे उदर चलेंगे आगे की तरब चलेंगे भागया हुद देख करके नेवला चलो पहाड के इंदर इस समय घूमने का तो आनंद ही वैसे कुछ हो रहा है ना तो इस बस आनंद आगे अज पराज का आनंद और संसार में जाकर के पूरा दिन पतानी क्या क्या करना पड़ेगा हुद इधर ही था हुद जाना हुद क्या अज़ेगा हुद आ हुद जाना हुद जबास एले क मेना झालो और समय घ्या हुद तर गाटर समी ब stato च Бог深े का इंड़ेगा हुद